हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम यह सीखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से star delta starter बनाएंगे। दोस्तों आपने कई सी वीडियो में ये देखा होगा star delta वायरिंग करते हुए या फिर समझाते हुए, लेकिन मुझे पता है आपको उन वीडियो को देखने के बाद भी आपको star delta वायरिंग समझ नहीं आई होगी। तो दोस्तों चलिए आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको star delta वायरिंग बिल्कुल आसान और सरल भाषा में समझाएंगे कि आपको इस वीडियो के देखने के बाद आपको 100% star delta वायरिंग समझ आ जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको एनिमेशन के जरिए आपको star delta वायरिंग समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा दोस्तों आपको star delta starter में टोटल आपको तीन कॉन्टेक्टर की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें आपको एक मेन कॉन्टेक्टर, एक डेल्टा कॉन्टेक्टर और एक स्टार कॉन्टेक्टर यूज़ करना होता है। तो आपको इसके बाद में एक Timer की भी ज़रूरत पड़ेगी। जैसा कि हमने यहाँ पर Timer लिया है, सिलेक्ट कंपनी का Timer है और ये हमारा Timer 415 वोल्ट पे है पर वर्क करता है और हमारे जो तीन कॉन्टेक्टर लिए हमने ये भी हमारा 415 वोल्ट पर ही वर्क करेंगे। उसके बाद में हमने यहाँ पर नीचे जो हमारी ये है, ये हमारी रिले है, ये हमारी ओवरलोड प्रोटेक्शन और फेस मिस, मिस होने पर हमें प्रोटेक्शन देगी। और इसके बाद में हमारे ये नीचे जो दे रखी है दोस्तों, ये हमारे NO और NC है, या फिर आप इससे स्टॉप बटन या फिर ऑन बटन भी बोल सकते हो, स्टार्ट बटन भी बोल सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब हम आपको इसका वायरिंग करके बताते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको यहाँ पर मेन कॉन्टेक्टर दे रखा है, इनमें आपको तीन फेज देने हैं। तो जैसे यहाँ पर लाइन वन दे देते हैं, ये हमारा लाइन टू हो जाएगा और ये हमारा लाइन थ्री हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर line one, line two, line three दे दिया। उसके बाद में हम यहाँ पर रिले लगा देते हैं और फिर हम क्या करेंगे दोस्तों, इस वीडियो में हमने यहाँ पर तीन line one, line two, line three दे दिए। इसमें हम सिर्फ आपको कंट्रोल वायरिंग ही बताएंगे, आपको इसमें लोड वायरिंग नहीं बताएंगे, आपको सिर्फ इसमें कंट्रोल वायरिंग बताएंगे। आपको मोटर के कनेक्शन किस प्रकार से करने ये आपको इस वीडियो में नहीं बताएंगे, ये आपको अगली वीडियो आएगी उसमें हम आपको मोटर के कनेक्शन करना बताएंगे। तो जैसा हमने यहाँ पर ये हमारा जो मेन कॉन्टेक्टर, यहाँ पर हमने तीन फेज दे दिए, L one, L two, L three. उसके बाद में हमने क्या किया, एक फेज लिया दोस्तों, ये हमारा लिया और हमने यहाँ पर A1 पे, ये हमारे जो मेन कॉन्टेक्टर है इसके A1 पे शॉर्ट किया। उसके बाद में यही फेज को हम डेल्टा वाले कॉन्टेक्टर के A1 पे शॉर्ट कर देंगे। उसके बाद में यही फेज को हम डेल्टा वाले A1 से हम स्टार के A1 पे शॉर्ट कर देंगे, या हमारे हाँ A1, A1, A1 पे शॉर्ट कर देंगे, तीनों कॉन्टेक्टर के A1 पे शॉर्ट कर देंगे। उसके बाद में यही फेज को हम क्या करेंगे, Timer के A2 पे शॉर्ट कर देंगे। तो दोस्तों आप चाहो तो यहाँ पर आप कॉन्टेक्टर पे A2 पे शॉर्ट कर सकते हो, ये आप अपने हिसाब से कर सकते हो, लेकिन आपको जो टाइम, Timer है इसके आपको A2 पे ही शॉर्ट करना है फेज को, ना कि A1 पर शॉर्ट करना है। क्योंकि दोस्तों ये हमारे इसके बारे में हम थोड़ा बाद में बताएंगे, क्योंकि आपको A2 पे क्यों शॉर्ट करना है और A1 पे क्यों शॉर्ट करना है हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे। अगर ये भी आपको जानना है कि क्यों शॉर्ट करता है, इसका रीज़न क्या है, तो आप वीडियो के साथ बने रहिए, हम इसकी एंड में इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो हमने यहाँ पर तीन चार जो हमारे चार उपकरण हैं, मेन कॉन्टेक्टर, डेल्टा कॉन्टेक्टर और स्टार कॉन्टेक्टर और हमारा Timer, इनके एक फेज को हमने यहाँ पर शॉर्ट कर दिया। अब दूसरा फेज लेंगे हमारा जो ये सीधा हम पिचानवे नंबर पे दे देंगे या फिर आप छियानवे पे भी दे सकते हो। तो हम यहाँ पर रिले के पिचानवे नंबर पर हम सीधा ये एक फेज दे देते हैं। इसके बाद में हम छियानवे नंबर से निकालेंगे और इसको हम यहाँ पर एनसी बटन पे दे देंगे, यानी कि आप स्टॉप, स्टॉप बटन होता है इस पे दे देंगे, या फिर आप जो आपका रेड बटन होता है इसके एक पॉइंट पे दे देंगे। उसके बाद में जब हम एनसी बटन पे देंगे फेस, तो हमारा दूसरा जो हमारा एनसी पॉइंट का दूसरा हमारा जो बटन है उसका दूसरा पॉइंट होगा, उसको हम शॉर्ट करेंगे एनओ से, और एनओ से फिर से हमारा जो फेस निकलेगा तो यहाँ से हम जब बटन दबाएंगे एनओ बटन, तो ये हमारा फेस जाएगा सीधा हमारे मेन कॉन्टेक्टर की कोयल पर। मेन कॉन्टेक्टर की जो हमारी ए टू, ए टू पॉइंट है उस पर हमारा ये फेस चला जाएगा। इससे क्या होगा दोस्तों, हमारा ये टाइम जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है ये ऑन हो जाएगा। अब लेकिन दोस्तों ये होल्ड नहीं होगा। होल्ड करने के लिए क्या करेंगे हम, जो हमारा यहाँ पर एनसी और एम, एनओ बटन है इस पर हमने जो कॉमन पॉइंट शॉर्ट किया, छोटी सी आपको यहाँ पर लाइन दिख रही होगी या फिर आपको वायर दिख रहा होगा, वहां से हम एक लूप उठाएंगे। आप चाहो तो एनओ से उठा सकते हो, आप चाहो तो एनसी से उठा सकते हो, क्योंकि ये दोनों लूप है। तो यहाँ से हम एक फेस उठाएंगे, यहाँ से एक लूप उठाएंगे और ये हमारे मेन कॉन्टेक्टर है इसके एनओ बटन पे दे देंगे और एनओ सॉरी मेन कॉन्टेक्टर के एनओ पॉइंट पे दे देंगे और दूसरे एनओ पॉइंट से हम जो हमारा फेस निकलेगा ये सीधा हमारे मेन कॉन्टेक्टर की ए टू कॉइल पर चला जाएगा, ए टू पॉइंट पर चला जाएगा। अब इससे क्या होगा दोस्तों, हमारा ये मेन कॉन्टेक्टर होल्ड हो जाएगा। और इसके बाद में हम जो क्या करेंगे दोस्तों, हमारा जो ए टू पॉइंट होगा, जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर का ए टू पॉइंट होगा, इससे हम एक वायर लेंगे और इसको हम सीधे Timer के ए वन पे और पच्चीस पे और पंद्रह पे शॉर्ट कर देंगे। इन तीनों को हम शॉर्ट कर देंगे। अब जब हमारे पास Timer पर ए वन पे सप्लाई रहेगी और Timer के ए टू पे सप्लाई आ जाएगी, क्योंकि Timer पे ए टू पे तो हमने पहले से ही शॉर्ट किया तीनों फेस तीनों कॉन्टेक्टर को और इसको ए टू को हमने शॉर्ट किया। इसके बाद में हम जब ए वन पे सप्लाई आएगी, क्योंकि हमारा मेन कॉन्टेक्टर चालू होगा तो हमारा ए वन पे सप्लाई आएगी, तो सप्लाई आएगी तो इसके बाद में हमारा ये Timer पंद्रह नंबर हमारा अट्ठारह नंबर को सप्लाई दे देगा। पंद्रह नंबर हमारा अट्ठारह नंबर को सप्लाई देगा। तो ये हमारा सीधा अट्ठारह नंबर हमारा जो एनसी पॉइंट होगा, जब हमारा एनसी पॉइंट स्टार कंडीशन में होगा तो हमारा अट्ठारह नंबर सप्लाई देगा। ये सीधा हमारा डेल्टा वाले के एनसी बटन पे चला, एनसी पॉइंट पे चला जाएगा। और दूसरे हम जो कॉन्टेक्टर का एनसी पॉइंट है, यानी अगले एनसी पॉइंट होगा, उससे हमारा फेस निकलेगा और वो हमारा सीधा चला जाएगा स्टार कॉन्टेक्टर के ए टू पर, जिससे क्या होगा दोस्तों, हमारा स्टार कॉन्टेक्टर चलता रहेगा। जैसा कि हमने Timer पर जितना टाइम सेट किया है उतने टाइम तक हमारा स्टार कॉन्टेक्टर चलता रहेगा। जब हमारे Timer का टाइम पूरा हो जाएगा तो हमारा ये Timer हमारा 28 नंबर को सप्लाई दे देगा, यानी हमारा 18 नंबर एनसी कट हो जाएगा और हमारा जो 28 नंबर है इस पे हमारे ये 25 के जरिए हमारा ये सप्लाई 28 नंबर पे आ जाएगी। और इससे क्या होगा, जब 28 नंबर सप्लाई निकालेगा तो हमारी ये सप्लाई स्टार वाले कॉन्टेक्टर के एनसी पॉइंट पर चला जाएगा और स्टार वाले कॉन्टेक्टर के दूसरे एनसी पॉइंट से हमारा ये डेल्टा वाले कॉन्टेक्टर को सप्लाई यानी ए टू को सप्लाई मिल जाएगी, जिससे क्या होगा, हमारा ये डेल्टा वाला कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा और स्टार वाला कॉन्टेक्टर ऑफ हो जाएगा। इस तरह से हमारी ये मेन कॉन्टेक्टर पहले से ही ऑन हो रहेगा और हमारा डेल्टा वाला कॉन्टेक्टर स्टार के चलने के बाद में ऑन हो जाएगा। इस तरह से हमारी ये star delta वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों आपको आई होप समझ में आ चुका होगा कि हम किस प्रकार से स्टार डेल्टा वायरिंग करते हैं। तो दोस्तों आपने देखा है कितनी आसान भाषा में और आपको कितने आसान तरीके से हमने स्टार डेल्टा वायरिंग समझाई है। तो अब बात कर लेते हैं, जैसा कि हमने वीडियो के आपको शुरू में बताया था कि हमने यहाँ पर A2 को Timer के A2 को ही क्यों हमने शॉर्ट किया, A1 को क्यों नहीं शॉर्ट कर सकते, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमारा जो A1 और 25 और 15 है ये हमारे सप्लाई 16, 18 और 28 को देते हैं, ना कि हमारा A2 देता है। तो हमारा ये A1 ही हमें कंट्रोल करना पड़ेगा Timer का, तब जाके हमारी ये स्टार डेल्टा वायरिंग कंप्लीट होगी। तो इस कारण से हमने यहाँ पर A2 को ही शॉर्ट किया है, ना कि A1 को। तो A1 हमारा यहाँ पर ये हमारी जो वायरिंग कंप्लीट करने में सहायता करेगा। तो दोस्तों आपको आई होप वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको दोस्तों वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे नीचे रेड बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें। और जब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको पास में जो बेल आइकन आएगा उसको आपको ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लेना है, जिससे हम जब भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो डालेंगे तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप वो वीडियो देखकर अपनी नॉलेज इंक्रीज कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।